Hello everyone, most welcome in our YouTube channel M11 Academy. तो आज की वीडियो में हम आप लोगों से बात करने वाले हैं कि paramedical में और पॉलिटेक्निक में फॉर्म अप्लाई करते समय आप लोगों को क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, और साथ ही साथ हम आप लोगों को यह भी बताएंगे कि इसमें एज क्राइटेरिया क्या रहता है, क्योंकि पिछले साल एज के चलते बहुत सारे बच्चे का फॉर्म तो पहले भरा गया था लेकिन वे एग्जामिनेशन नहीं दे पाए थे। क्योंकि पिछले साल मैं एक सेंटर पर गया था तो बहुत सारे बच्चे जो है पटना जाकर, आ, अपने सेंटर पर से उनको घूरना पड़ा था। तो आप लोग को जो भी बच्चे, आ, paramedical या फिर पॉलिटेक्निक में जो टेंथ पर है वे भरना चाहते हैं तो आप सब इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेंगे ताकि आप लोग के साथ यह जो है प्रॉब्लम नहीं हो पाए, क्योंकि मैंने उस टाइम अपने आंखों देखा हाल देखा था, तो इसीलिए हम आप लोगों के सामने एज को लेकर हम, अ, बिल्कुल क्लियर वे में बताना चाहते हैं कि एज क्या होना चाहिए। तो आइए आप सब वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे तो सब कुछ हम आप लोगों के सामने हम क्लियर कर देते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर आप साइबर कैफ़े से आप ऑनलाइन करवाते हैं तो आप लोगों को क्या-क्या साथ में लेकर जाना चाहिए। तो देखिए आप लोगों के सामने ये फॉर्म होता है, तो यही फॉर्म को जो है ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, इसके बाद जो है, अ, जो है ऑनलाइन फॉर्म, अ, इसके बाद भर आता है। तो पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो देखिए क्या-क्या लेकर जाना आप लोग जो है समझ लीजिए। तो सबसे पहले आपके पास तो एक मोबाइल लेकर जाना ज़रूरी होता है, क्योंकि आपका नंबर पर ओटीपी आएगा। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे, अ, send mobile number verification code, तो आपकी जो है नंबर पर एक ओटीपी भेजता है। उसके बाद आपके पास एक ईमेल आईडी होना चाहिए और वो ईमेल आईडी उसी फ़ोन में, अ, लॉगिन होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ईमेल वाले, अ, ओटीपी को भी वेरीफाई करता है। तो आपके साथ एक मोबाइल लेकर जाएंगे और एक अपना आप एक फ़ोटो लेकर जाएंगे और अपना सिग्नेचर जो है वहीं पर क-, वही कर-, करवा ही देता है, और एक हिंदी में सिग्नेचर लेकर जाएंगे और एक मोबाइल, इतना ही चीज़ आप लोगों को लेकर जाना है। और इस मोबाइल में आपको, अ, टेंथ ट्वेल्थ का, अ, सर्टिफिकेट का एक फ़ोटो आप लोग रख लेंगे, बस काफ़ी है। और एक आधार कार्ड, अ, रहना चाहिए, क्योंकि आधार नंबर वहाँ पर खोजता है, यानी कि आधार नंबर आपके मोबाइल में रहेगा, फ़ोटो रहेगा तो काम चल जाएगा। आपके पास सर्टिफिकेट का फ़ोटो रहेगा मोबाइल में तो काम चल जाएगा, क्योंकि सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड क-, करने का ऑप्शन नहीं है, सिर्फ उसके डिटेल यहाँ पर जो है भरने का है। तो आप लोगों को एक फ़ोटो अपलोड करना है, एक सिग्नेचर अपलोड करना है, एक हिंदी सिग्नेचर अपलोड करना है, बस अपलोड करने का काम इतना ही होता है। एक मोबाइल आप लोग को लेकर जाना है ओटीपी वेरिफिकेशन के लिए। तो आप लोग समझ गए होंगे क्या क्या लेकर जाना है। अब बात आता है कि सर एज क्राइटेरिया क्या है। तो देखिए इसके लिए नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा गया है, इसीलिए नोटिफिकेशन में लिखा है। तो चलिए देखिए नोटिफिकेशन पर हम आप लोग को लेकर चलते हैं।
देखिए एज पर हम इस वीडियो में खास करके बहुत प्रेशर इसीलिए दे रहे हैं क्योंकि हम हमने जो है आँखों से अपने देखा था कि बहुत सारे बच्चे गार्जियन के साथ जाते हैं और वे जो है जो है हरास होकर आते हैं, मेहनत करते हैं तो दो तीन मंथ जो कि फॉर्म भरने के बाद आप लोग को टाइम मिलता है। अभी भी देखिए आप लोग के साथ दो ढाई मंथ में मिनिमम मिलेगा, ऐसे तो तीन मंथ में मिल सकता है क्योंकि अभी भी एग्ज़ाम डेट जो है क्लियर नहीं हो पाया है। तो देखिए एज के लिए यहाँ पर आप लोग तो फॉर्म भरने का तो डेट यहाँ पर सब कुछ आप लोग देख ही लिए हैं, जो कि यहाँ पर सारा कुछ दिख रहा है। लेकिन एज के लिए देखिए इसीलिए लास्ट में देखिए यहाँ पर छः नंबर में सब कुछ लिखा गया। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर पॉलिटेक्निक के एज यहाँ पर दिखाया गया, तो वही हम आपको सामने आपके सामने बताएंगे। देखिए फर्स्ट नंबर में पॉलिटेक्निक अभियंत्रण यानी कि पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग करने के लिए आप लोगों को माध्यमिक पाठ्यक्रम यानी कि टेंथ पास होना चाहिए, कोई भी डिवीजन मतलब नहीं है। अब देखिए अथवा अधिकतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है, इसमें जो है आप कितना भी आपका एज है पैंतीस साल चालीस साल, इससे कोई मतलब नहीं, न तो इसका न्यूनतम है। यानी कि अगर आप पॉलिटेक्निक का फॉर्म भरते हैं तो आपका एज कितना, बस ट्वेल्थ सॉरी टेंथ आप लोग को पास पास होना चाहिए, बाकी आपका एज कितना है वो मैटर यहाँ पर नहीं करता है और कितना ज़्यादा है वे भी मैटर नहीं करता है। यानी कि पॉलिटेक्निक वाले की कोई टेंशन नहीं है, आपका एज कुछ भी है। लेकिन यहाँ पर पीएमएम वाले का यहाँ पर एज में प्रॉब्लम है। आप लोग का जो है न्यूनतम एज जो कि यहाँ पर लिखा गया है यानी कि इकतीस बारह दो हज़ार तेईस, यानी कि इस साल के लास्ट लास्ट तक आपको पंद्रह साल मिनिमम होना ही होना है और मैक्सिमम आपको यहाँ पर तीस साल ही होना है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि मिनिमम पंद्रह साल से कम नहीं होना चाहिए और तीस साल से आप लोगों को ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि सर पीएमएम जो कि इसमें A N M G N M वगैरह ये सब कुछ जो कोर्स मिलता है पी एम पी एम में, तो ये बच्चे के लिए देखिए कितना मिनिमम एज है और कितना मैक्सिमम एज है। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि इकतीस बारह यानी कि इस साल के लास्ट तक आप लोग को सत्रह साल के हो जाना है मिनिमम। अगर आप 2023 दिसंबर 31 तक आप लोग सत्रह साल के नहीं होते हैं तो आप एग्जामिनेशन में आपको जो है नहीं देने को मिलेगा। और ये देखिए ये जो है शॉकिंग न्यूज़ देता है और बी सी ई सी। और देखिए पिछले बार क्या हुआ था कि पाँच चार दिन पहले एडमिट कार्ड तो डाउनलोड कर दिया गया था और सभी बच्चे डाउनलोड भी कर लिए गए कर लिए थे। और दो दिन पहले या एक दिन पहले क्या किया था कि एज वाले जो है यहाँ पर एक नोटिस डाला था कि जो जो जिसका जिसका इतना एज से कम है उसको जो है एग्जामिनेशन नहीं दिया नहीं देने दिया जाएगा और उसका पैसा जो है जो फॉर्म भरा था यानी कि जो अगर साइबर कैफे से आप लोग भराते हैं तो उसी का अकाउंट में जाएगा। तो इस प्रकार से जो है बहुत परेशानी वहाँ पर हुआ था। तो इसीलिए अगर आपका एज सत्रह साल हो जाता है इकतीस दिसंबर तक 2023 में, तो आप लोग एलिजिबल हैं। और अगर आपका 35 साल मैक्सिमम होता है, यानी कि 35 साल से आप लोगों को ज़्यादा नहीं होना है इस साल और दिसंबर तक, तो आप लोग भर सकते हैं, आपको आप जो है इसके लिए एलिजिबल है। ये जो 35 साल है ये सिर्फ देखिए यहाँ पर लिखा गया है ए एन एम नर्सिंग और जी एन एम नर्सिंग के लिए है। अगर आप A N M G N M के बाद अगर दूसरा कोर्स लेते हैं, जैसे कि इसमें lab technician, O T assistant ये सब है, तो इसके लिए मिनिमम तो सत्रह साल है ही, लेकिन मैक्सिमम यहाँ पर बत्तीस ही आपको होना चाहिए। तो इसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब आप लोग क्वालिफाई करेंगे और जब काउंसलिंग होगा तो उस टाइम जो है अगर आपका एज यानी कि आपका कम नंबर आता है और आप जो है आपका एज जो है पैंतीस साल होता है, तो आप लोग जो है अदर कोर्सेज़ के लिए आप लोग जो है एलिजिबल नहीं होंगे। तो इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए मोटा मोटी लेकर चलिए कि सत्रह साल आप लोगों को इस साल हो जाना चाहिए इकतीस दिसंबर तक, और और मैक्सिमम पैंतीस साल आप लोगों को इस साल होना चाहिए। पैंतीस साल से अगर आपका प्लस होता है तो आपका जो है एग्जामिनेशन नहीं होगा और आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। पॉलिटेक्निक वाले के लिए कोई टेंशन नहीं है, आप लोग का कितना होगा चलेगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि सत्रह साल से कम नहीं होना चाहिए। तो यही जो है इस वीडियो में हमें बताना था, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पिछले साल घूमे थे इसी के चलते सेंटर पर जाके, क्योंकि देखिए बच्चे अपना तैयारी में लगे हुए रहते, उनको वे नहीं ध्यान दिए थे। और बहुत सारे क्यों देखेगा, जब एडमिट कार्ड आ गया तो लोग सोचता है कि अब मेरा तो एग्ज़ाम हो ही जाएगा, लेकिन नहीं हुआ था। तो उस समय बहुत ख़राब लगता है कि गार्जियन के साथ जो है सौ दो सौ किलोमीटर ट्रैवल करके जाता है ऐसे एग्ज़ाम सेंटर पर, और वहाँ जो है बताया जाता है कि ये ये बच्चे का वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा लिखा गया था और रोल नंबर था कि ये ये बच्चे का जो है एग्जामिनेशन नहीं होगा ड्यू टू उनका एज क्राइटेरिया जो है फुलफिल नहीं है। तो इस प्रकार से वहाँ हम आंखों देखा हाल बताए थे, तो देखे थे, तो इसीलिए हम आप लोगों को वीडियो में हम बता दिए हैं। तो चलिए आगे जो है आप लोगों को कैसे तैयारी करना है, कौन-कौन से बुक पढ़ना है, तो इसके लिए सिलेबस क्या है, तो सब कुछ हम वीडियो लाते रहेंगे और धीरे-धीरे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।